हलो डियर वेंट्स, वेलकम टो माई यूट्यूब चैनल यूनिक मास्ट क्लासिज आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पलना स्कीम के बारे में इस स्कीम पे हमने 25 कोशिंज के सेट लाया है यह एज़ो मॉग टेस्ट रहने वाला है आप इसमें कितना स्कोर करते हैं वो आपने कमेंट बाक्स में बताना है चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और अगर आपने वेड़सेब ग्रूप नहीं जाइन किया हुआ हमारा तो आप जाइन कहिए सकते हैं अगर आप जेकैसस भी फीमेल सुपरवाइजर एक्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो वहाँ सिर्फ फीमेल एस्पाइरेंट्स के लिए वो ग्रूप है बाकी किसी के लिए नहीं है आपने इस नंबर पे मैसेज करना है 8492886188 पे वहाँ पे आपको लेक्चर की पीडियाफ वगारा मिलती रहती है जैसे यह पलना स्कीम है इसकी पीडियाफ आरेड़ी वहाँ शेयर की हुई है और यहाँ पे आज हम क्वेशन की बात करेंगे हम अपना टाइम न वेस्ट करते हुए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं आपने अपना स्कोर जुरूर कमेंट बाक्स में बताना है और यह भी बताना है कि आपको किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए चलिए जी स्टार्ट करते हैं आज का पहला कोशन है क्या होगा अंसर आपके सामने हैं ऑप्शन, चूज कीजिएगा तो इस क्वेशन का अंसर होने वाला है आपने वीडियो को पास करना है फिर अंसर आपने चूज करना है फिर मैं आपको अंसर बताऊंगा नेक्स्ट क्वेशन की बात करते है यहाँ पर इसका अंसर क्या होने वाला है चूज कीजिएगा आपने अंसर चूज कर लिया होगा जुलाई 2022 में दा मनिस्ट्री आफ वूमें एंड चाल ड्वेल्पमेंट रिवेंप दा नेशनल केची स्कीम इन्टू पलना स्कीम अंडर मिशन शक्ती ओके आपने याद रखना है इस क्वेशन का अंसर है ओप्शन ए ओके नेक्स्क्वेशन की तरह बढ़ते हैं नेक्स्क्वेशन है हमारे पास ओमेनी टाइपस अफ गरचिज आज़ देर यहाँ पर कितने किसम की करचिज है इस स्कीम के अंदर एटाइप है बी टाइप है एडी है ये ओल अफ दीज क्या होगा अंसर चूज कीजिएगा तो इस question का answer होने वाला है option E all of these A, B, C, D types की craches हैं इस scheme के अंदर next question की बात कहते हैं next question है हमारे पास the union woman and child development ministry plans to set up dash craches within अंगनवाडी center across India under the पलना scheme 18,000, 17,000, 15,000, 16,000 क्या होगा answer बहुत important question है the union woman and child development ministry plans to set up 17,000 craches within अंगनवाडी centers across India under the पलना scheme option B is question का correct answer है मैं ज़्यादा डिटेल यहां पे नहीं बताऊंगा only question की बात करूंगा और नहीं ज़्यादा question को repeat करूंगा ताके आप बहुर ना हूँ next question की बात करते हैं next question है when was the national craches scheme launched option A 2008, 2006, 2005, 2004 हमारे पास national craches scheme कब launch की गई थी answer क्या होगा choose कीजिएगा तो इस question का answer क्या है हमारे पास option number B 2006 2006 में national craches scheme को launch किया गया था option B इसका correct answer है ठीक है next question की बात करते हैं what is the national craches scheme renamed as इसके क्या क्या नाम है इसको किस नाम से renamed किया गया पलना के साथ, mission शक्ती के साथ, portion के साथ, sumble के साथ क्या होगा answer choose कीजिएगा तो आपने answer choose कर लिया होगा इस question का answer है option A national craches scheme renamed as पलना scheme आपने याद रखना है हम बात ही किस की कर रहे है पलना scheme की next question की बात करते है how many sub schemes are there in mission शक्ती कितनी sub schemes है mission शक्ती के अंदर तीन है, दो है, एक है या चार है answer बताईएगा हमें पूछा गया है sub schemes इसके अंदर कितनी है question ये पूछा गया है अगर आपने उस pdf को अच्छे से पढ़ा है तो आप बता सकते हैं sub schemes इसके अंदर कितनी है mission शक्ती के अंदर तो इस question का answer है 2, okay option B, ठीक है B option इसका right answer है next question है हमारे पास क्रेचीज operates for dash days a month and dash hours by day, बहुत important question है aligning with mother's work schedules 26 days and 7.5 hours 26 days and 7 hours 28 days and 6 hours 28 days and 5 hours question पूछा गया है क्रेचीज operates for dash days a month and dash hours by day, aligning with mother's work schedules क्या होगा answer आपने चूज कर लिया होगा तो इसका answer है option A, okay हमारे पास 26 days and 7.5 hours okay क्रेचीज operates for 26 days and 7.5 hours by day, aligning with mother's work schedules okay जी, next question की तब बढ़ते है next question है मारे पास the first cradle baby reception center was launched at बहुत important question है इस में से एक इस question का answer आपने comment marks में भी बताना है देखते हैं आप कितनी preparation कर रहे हो first cradle baby reception center was launched at जम्मू, कश्मीर, ले, लदाक पहला cradle baby reception center कहां launch किया गया है current fair का question है इनी schemes के related है तो बहुत important हो जाता है क्या होगा answer तो याद रखना यह हमारे पास जम्मू में किया गया है ठीक है अब आपके लिए question है के कौन से hospital में किया गया है ठीक है उसका नाम आपने comment box में बताना है ठीक next question की तो बढ़ते हैं next question हमारे पास विचा तो following are components of समरतिया sub scheme अब जो मैंने आपको बताया यहां पूछ रहा है components क्या है समरतिया sub scheme के उजवाला है सवदार गे है working woman है all of these है चूज कीजिएगा answer which are the following are components of समरतिया sub scheme तो इस question का answer है all of these आपने यही चूज किया होगा उजवाला सवदार गे working woman are components of बहुत important question है option A 801 district 805 district 905 district 908 district मैं जहां पर जो question ला रहा हूँ साथ मैं करंट फेर के question भी ला रहा हूँ जो इससे बन देंगे जो आपको question आने के chances होते है ठीक है उसके according ही मैं यहां पर MCQs लाँँगा daily तो इस question का answer क्या होगा according to a government अपने चूज कर लिया होगा इसका option A ही answer है 801 district according to a government डाकुमेंट प्रिजेंट इन कोट 4.4 लाग केसी अपने याद रखना है 801 district यह अपने याद रखना है next question की बात करते है next question है service provided under पलना scheme केतनी services जो है वो इसके under provide की जाती है कौन कौन सी है day care facilities है option B early stimulation for children's below 3 years या pre-school education for 3 to 6 year old children's या all of these question पुछा गया है services जो provide की जाती है under पलना scheme कौन कौन सी है क्या ये सारे options correct है हैं या नहीं इन में से कोई एक है क्या होगा answer choose की दिएगा याद रखिएगा हमारे पास services provided under पलना scheme day care facilities भी है early stimulation for children below 3 years BC में आता है pre-school education for 3 to 6 year old children's ये भी आता है तो all of these इसका right answer है next question की दिए बढ़ते है question है what is the financial assistance under पलना scheme financial assistance क्या है पलना scheme के अंडर option A recruiting grant of RS ये आप देख सकते हैं यहाँ पे 152,600 per annum is provided for a correction of 25 children and our recruiting grant for a period of 5 year RS यहाँ पे 10,000 yes C option है both A and B ये none of these तो क्या answer होने वाला है financial assistance under पलना scheme पूछा गया है तो क्या होगा option इसका कौन सा correct answer है बताएं जरा तो इसको answer क्या होने वाला है option C both A and B ठीक है a recruiting grant of RS 152,600 जो हमारे पास होगा ये हमारे पास पर annum होगा जो provide किया जाएगा क्रिची के अंडर आफ 25 children ठीक है और non recruiting grant जो होगा period के लिए वो 5 year का होगा वो 10,000 होगा ठीक है तो ये हमारे पास C option इसका correct answer था आपने भी यही answer दिया होगा next question पूछा गया है what are the objectives of पलना scheme पलना scheme के objective क्या है to provide day care facilities to improve nutrition to promote physical development all of these बताए answer क्या होगा objectives पूछे गे हैं पलना scheme के तो क्या होगा इसका right answer तो इसका right answer हमारे पास option D ही होने वाला है provide करती है ये day care facilities भी improve nutrition status को भी करती है promote physical development भी तो ये सारे के सारे हैं तो option D इसका correct answer है आपने भी यही choose किया होगा next question की बात करें तो next question है mission शक्ती is a scheme under ministry of के जो mission शक्ती है ये एक scheme है किस ministry के अंडर ministry of women and child development ministry of gel शक्ती ministry of revenue department none of these तो क्या होने वाला answer बताएं जरा तो हमारे पास mission शक्ती ये जो scheme है किस ministry के अंडर आती है ये पूछा गया है तो हमारे पास option a ही correct answer है यहाँ पे ministry of women and child development याद रखना है mission शक्ती जो है ये scheme किसके अंडर आती है ministry of women and child development के अंडर आती है उसके बाद बात करते हैं under dash section of the protection of women from domestic violence act 2005 the appointment of protection officers is mandatory किस section के अंडर ये बताया गया है section 8 765 क्या होगा answer बहुत important question है तो section 8 में आता है option a इसका correct answer था under section जो हमारे पास 8 section है protection of women from domestic violence act 2005 the appointment of protection officer is mandatory तो ये आपने याद रखना है option number a इसका correct answer है next question की बात करते है which is true about पलना scheme आप से पूछा गया है इसमें से true क्या है पलना scheme के बारे में to improve health status to promote cognitive development to educate and empower parents all are true तो बताएं क्या होगा answer चूज किजिएगा option इसमें से आप से पूछा गया है इन में से कौन सी statement true है पलना scheme के बारे में ठीक है तो इसका right answer क्या होने वाला है हमारे पास all are true ये improve करती है health status को भी जैसे के वहाँ पे दिया हुआ है site पे promote करती है cognitive development को भी educate करती है और empower करती है parents को भी तो ये सारे के सारे true होंगे important होंगे ठीक है जितने भी question बनाए है ये सभी question हुज से create किये हैं कोई copy नहीं की हुई तो ये question अच्छे से frame हुए ठीक है और ये question सारे important है आपके topic से जितने भी आप वो topic पढ़ेंगे ना उसमें से ये चुन के question लिये हुए तो आपने अभी तक के सारे question ठीक किये होंगे next question की बात करते है question पूछा गया है what are the sub schemes of समरतिया आप यहां पर पूछा गया है पहले हम आप से पूछा गया था कितनी होती है लेकिन आप ये पूछा गया है सब schemes किया है समरतिया की परदान मंतरी जो मत्रू वंदना योजना है शक्ति हमारे पास ये सदन है इसको ठीक कर देना ठीक है उसके बात करते है नेशनल करेचिस स्कीम पलना है ये आल अफदीज तो क्या होगा अंसर ये सारी इसके सार आती है इसके अंड़ ठीक है हमारे पास परदान मंतरी मत्रू वंदना भी आती है जो हमारे पास शक्ति सदन है ये भी आती है सदन है यहाँ पर शक्ति सदन और नेशनल क्रेची स्कीम पलना भी आती है तो all of these इसका राइट अंसर होगा ठीक है important होगा याद रखना है ठीक है तो आपने ये question ठीक किया होगा ठीक है all of these इसका राइट अंसर है a place where children are looked after जहां पर देख बल की जाती है क्या यह true है आप से पूछा गया है क्या इसके लिए इसके लिए यह स्टेट्मेंट ट्रू है क्रेची के बारे में a place where children are looked after while their parents are working शापिंग एड्स्ट्रा इसका क्रेची क्या है यह सही है यह गलत है यह पूछा गया है चूज कीजिएगा तो आपने चूज कर लिया होगा तो इसका right answer a ही है यह true है ठीक है उसके बाद है which was the first Indian state to introduce क्रेची पलीशी पहली state कौन सी थी पहली Indian state जिसने इंट्रूड्यूज किया हो क्रेची पलीशी को करनाटका थी जेंड के थी असाम थी ननावदी इस most important question जेके SSB ऐसे ही question पूछता है तो पहली Indian state जिसने इंट्रूड्यूज किया हो क्रेची पलीशी को वो कौन सी थी ये पूछा गया है जल्दी से चूज कीजिएगा answer हाँ जी जल्दी से तो इसका answer क्या होने वाला है यहाँ पर हमारे पास इसका answer होने वाला है करनाटका ओके करनाटका वास दफास्ट इंट्रूड्यूज करेची पलीशी ठीक है यह याद रखने आपने उसके बद कुछा गया है पलना स्कीम इंट्रूड्यूज इन जम्मू और कश्मीरी निवचियर पलना स्कीम जो है वो जम्मू कश्मीर में कब इंट्रूड्यूज की गई थी 2010 में 5 में 9 में 18 में बहुत easy question है आपने इंसे चूज कर लिया होगा तो पलना स्कीम जम्मू कश कश्मीर में कब इंट्रूड्यूज की गई थी हंजी तो इसका राइटेंस की आने वाला है option D 2018 में इंपार्टेंड होगा याद रखना पलना स्कीम इंट्रूड्यूज इन जम्मू और कश्मीरी ने 2018 उसके बाद question हमारे पास पूछा गया है क्रंट मनिस्ट्र आफ हेल्थ and family welfare is अभी जो क्रंट मनिस्ट्र हेल्थ और family welfare के वो कौन है मनसुक अल मनदाविया बहुत important question ये question आने के बहुत ज़्यादा चांज सी अपके exam में गजिनरा सिन सिखावत कीरन रीजू ननद दीज क्या होगा answer क्रंट मनिस्ट्र हेल्थ और family welfare के कौन से हैं तो इसका आप से mission शक्ति के founder पूछेगे हैं चूज कीजिएगा answer important question है founder of mission शक्ति कौन है बताईएगा हां जी तो इसका right answer क्या है हमारे पास इसका right answer है शीरी नवीन पतनाइक ओके शीरी नवीन पतनाइक जो है वो founder है mission शक्ति के आपने इसका answer भी ठीक किया होगा तो हमने इस वीड 25 में से लगबग 22 तो ठीक किये ही होंगे किसी ने 25 भी ठीक किये होंगे तो ये सारे question important थे अगर आपको लगता है कि ये question important है तो आप daily हमारे mock test return कर सकते हैं यहाँ ही पे और इसकी PDF आपको WhatsApp चैनल पे मिल जाएगी नमबर मैंने आपको बता दिया है ओके वीडियो कैसा लग ना ओके टे किर आप यह स्थाल